हेलो दोस्तों, नमस्ते, welcome back to our channel. मैं हूं श्रीजा। इस वीडियो में मैं क्या क्या बनाई हूं सुबह दोपहर के लिए, क्या मैं लंच बॉक्स पैक किया है तो वही शेयर कर रही हूँ। सुबह का ये VLOG आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए। चलिए शुरू करेंगे। सुबह के लिए क्या बनाना है, लंच क्या पैक करना है, ये सब तो पहले दिन ही सोच के रख लेती हूँ और थोड़ा बहुत सब्जियाँ भी काट के रख लेती हूँ जो ज़्यादा टाइम लगता है वैसे वाला। पर उस दिन तो मैं ज़्यादा कुछ सोची नहीं थी क्योंकि मंगलवार तो दोपहर के लिए हमेशा रोटी या पराठा बनता है, तो इसलिए मैंने सोचा कि पराठा बना लूँगी, बस आलू का सब्जी कुछ बना लूँगी। पर जब मैं खाना बनाने के लिए गए तब देखा आटा सब पूरा ख़त्म था। सच में आपको लगता होगा कि ऐसे कैसे समझ में नहीं आया या कैसे पता नहीं चला। जैसे घर में चावल रहता है वैसे ही आटा भी रहता है, इसलिए ज़्यादा ध्यान नहीं गया था वहाँ। इसी के साथ साथ इडली डोसा बैटर भी हमेशा रहता है। दिमाग में यही आया कि फटाफट इडली सांभर बना लूँगी, पैक कर लूँगी। इसी का दौरान मैंने टाइम देखा नहीं था, तुरंत दाल को धोकर चढ़ा भी दिया था कुकर में डाल के। दाल चढ़ाने के बाद देखा कि टाइम बहुत हो चुका था। अभी के अभी मैं इडली का साथ कुछ क्या बनाऊँ, तुरंत मेरे दिमाग में आया कि पुदीना है घर पे, तो पुदीना का चटनी बना लूँगी। तो फटाफट सारा निकाल लिए। सबसे पहले इडली चढ़ा दूंगी, उसके बाद चटनी के लिए तैयारी कर लूँगी। इडली बनाने के लिए इडली बैटर में थोड़ा सा नमक और खाने वाला सोडा डालकर अच्छे से मिलाई हूँ। थोड़ा सा पानी ऐड करके और इडली मेकर में डाल दिया है और ये कुक होने के लिए रख दिया है। अब मैं चटनी बनाने के लिए यहाँ पुदीना धनिया को भी निकाल कर इस तरह से पानी में डाल के धो लूँगी। ये सब बहुत अच्छा लगता है चटनी, इसमें इडली में सांभर ही नहीं है, कभी-कभी चटनी भी ट्राई करना बहुत अच्छा लगता है। ये सब धोने के बाद ना फिर मैंने यहाँ प्याज, टमाटर और हरी मिर्च ये सब सब्जियां उनको कट कर लूँगी। उसके बाद कढ़ाई गरम करेंगे, तेल डालेंगे और धनिया जीरा। अब काम करते करते टाइम तो निकल जाता है और बॉटल में पानी भरना है, बाकी बहुत कुछ काम रहता है। सब्जी पूरा कट करने के बाद जो कचरा रहता है वो सब हटाने के बाद ही मैं आगे का काम करती हूँ। अब कढ़ाई चढ़ा दिया है एक चूल्हा पे, गर्म होने के बाद थोड़ा सा तेल डाला है और धनिया जीरा ये डालकर अच्छे से फ्राई किया है। उसके बाद जो कट करके रखा है सारा सब्जियां इसमें डाल दूंगी और थोड़ा सा फ्राई होने देंगे। थोड़ा सा नमक डाल के गलने के लिए ढककर लो फ्लेम में छोड़ दूंगी और इसमें थोड़ा सा इमली भी डालना होता है, वो सीड्स निकाल लूँगी। अब यहाँ देखूंगी कि इडली भी अच्छे से पक चुका है, इसको भी निकाल के साइड रखूंगी, ये ठंडा हो जाएगा। उसके बाद पैक करने के लिए ठीक रहेगा। टमाटर प्याज भी गलना शुरू हो गया। अब इसमें जो धो के रखा है पत्ता भी डाल दूंगी और थोड़ा सा फ्राई होने देंगे। पत्ता थोड़ा फ्राई होने के बाद इसमें थोड़ा सा इमली भी डालेंगे और ढककर दो मिनट के लिए इसको छोड़ दूंगी। इडली भी मैं यहाँ रख दिया है ठंडा होने के लिए। चटनी के लिए जो डाला है वो भी अच्छे से पक चुका है। अब मैं फटाफट निकाल दूंगी।
वो तो बहुत गर्म है, फिर भी हमको जल्दी से इसको पीस लेना है और पैक कर लेना है। इसलिए मैंने मिक्सी जार में निकाल लिया है और इसको पीस भी लिया है। चाहे तो इसमें फिर से तड़का डाल सकते हैं, पर मैं नहीं डाली हूँ क्योंकि बहुत टाइम हो चुका था। अब पैक करना ही मेरे अभी बाकी रह गया है। जल्दी से पैक कर लूँगी तो सारा काम ख़त्म हो जाता है, एक टेंशन रिलीफ हो जाता है। यही है आज की लंच बॉक्स वीडियो। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना ना भूलिए। यदि हमारा चैनल को पहले बार देखते हो, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।